नमस्कार, आप देख रहे हैं punjab kesari.com और मैं हूं आपके साथ अनुज यादव। पिछले कुछ दिनों से एक बार फिर पूरी दुनिया में कोरोना को लेकर बहस तेज हो गई है। जिस तरह से चीन में फिर से कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे हैं, आलम यह है कि चीन में कोरोना से मरने वालों की संख्या बढ़ती जा रही है। इस वक्त चीन में दवाइयों की कमी भी देखी जा रही है। साथ ही बताया जा रहा है कि चीन में लोगों का अंतिम संस्कार भी नहीं हो पा रहा है। चीन की स्वास्थ्य व्यवस्था चरमरा गई है। चीन की इस स्थिति से पूरे देश में कोरोना के फैलने का डर बना हुआ है। इस बीच कोविड और उसकी वजह से फाइनेंशियल क्राइसिस का खतरा भी मंडरा रहा है, इसलिए इस विषय पर चर्चा हो रही है। इसी मामले को लेकर भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास ने नई भविष्यवाणी कर दी है, जो पूरी दुनिया के लिए एक चेतावनी भी हो सकती है। आरबीआई गवर्नर ने भविष्यवाणी की है कि अगला financial crisis private crypto currency के कारण होगा। आइए आपको भी बताते हैं कि आखिर उन्होंने इस बारे में आगे क्या कुछ कहा। एक समिट में बोलते हुए आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने दावा किया कि ऐसे प्राइवेट क्रिप्टो करेंसी की कोई वैल्यू नहीं है और ये मैक्रो इकोनॉमी और फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के लिए रिस्की होते हैं। आरबीआई गवर्नर ने कहा कि क्रिप्टो करेंसी में मैक्रो इकोनॉमी और फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के लिए कुछ बड़े रिस्क हैं और हम इस बार पॉइंट कर रहे हैं। एफटीएक्स के नए एपिसोड को देखने के बाद मुझे नहीं लगता कि हमें अब और कहने की ज़रूरत है। गवर्नर दास ने आगे कहा कि किसी भी अन्य असेट्स या किसी दूसरे प्रोडक्ट के विपरीत क्रिप्टो करेंसी के बारे में हमारी मुख्य चिंता यही है कि इसमें किसी तरह की कोई अंडरलाइन नहीं है। यह सौ फीसदी सट्टेबाजी है। उन्होंने कहा कि क्रिप्टो करेंसी को बैन करना काफ़ी ज़रूरी है। बता दें, सदन में भी चीन में बढ़ रहे कोरोना के मामले पर चर्चा को लेकर बवाल मच गया है। कांग्रेस के अध्यक्ष ने चीन पर चर्चा करने के लिए प्रदर्शन भी किया। इस दौरान उन्होंने बीजेपी पर हमला भी किया। इन सब के बीच भारत में भी कोरोना को देखते हुए तैयारियां की जाएंगी। वहीं mansukh mandviya ने कहा कि वायरस का खतरा टला नहीं है, इसलिए सतर्क रहने की जरूरत है। इसी के साथ आप देखते रहिए punjab kesari.com।